हेलो बच्चों बच्चों इस वीडियो में मैं डिस्कशन करूंगा Best Books जो नीट के लिए हो सकती हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायो की, जिनको फॉलो करके आप AIIMS तक आराम से पहुंच सकते हैं अगर आप अच्छी रिग्रेस पढ़ाई करते हैं। उन बुक्स के बारे में बताने से पहले मैं आपकी एक मिनट की चर्चा, दो मिनट की चर्चा इस बात पे भी करूंगा बेटा, सिलेबस को लेके थोड़ी सी गाइडेंस। आपको वैसे पता है अभी जो एनसीईआरटी की बुक्स बदली हैं तो कई बच्चों मन, के मन में भावनाएं ये आ गई हैं कि क्या हमारा नीट का सिलेबस बदल गया है। तो देखिए, नीट की सही सिलेबस की जानकारी एग्जामिनेशन से दो महीने पहले करीब करीब जो बुलेटिन या बुकलेट जो इशू होती है उसमें ही पता लगता है। अभी की स्थिति के अनुसार आपका जो सिलेबस था इस बार का 2023 का, वही सिलेबस मान के चलना चाहिए। उस हिसाब से अगर आप देखें तो नई वाली जो एनसीईआरटी है आपको उस बुक से नहीं पढ़ना चाहिए क्योंकि उनमें से काफी चीजें काट दी गई हैं। आपके पास पुरानी एनसीईआरटी बुक होनी चाहिए जिसके अकॉर्डिंग आप पढ़ाई करते रहेंगे। और अगर ऐसा कुछ होता है कि सिलेबस में घटोतरी की जाती है, बढ़ोतरी तो देखिए की नहीं जाएगी। तो जो टॉपिक हटाए जाएंगे जो 60 दिन पहले, दो महीने पहले आपको मालूम पड़ेंगे, वो आप तब स्किप कर दीजिएगा। अभी एनटीए आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करा रहा है, हो सकता है 2024 आते आते जब तक एग्जाम आपका हो एमसीआई कंडक्ट कराने लगे, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया। देखते हैं क्या तब्दीली होती है और क्या सिलेबस में तब्दीली होती है। बढ़ेगा नहीं सिलेबस तो पढ़ाई करिए। अगर सिलेबस घटता है तो हमें 60 दिन पहले, दो महीने पहले, मतलब मई में एग्जाम होना है तो मार्च के आसपास हमको अंदाजा लग जाएगा कि सिलेबस में घटोतरी हुई है, फिर उस टॉपिक को छोड़ दीजिएगा। तो मैं अरविंद सर हूं, मैं आपका welcome करता हूं। मुझे 20 साल से ज्यादा फिजिक्स पढ़ाने का एक्सपीरियंस है बेटा। बहुत से पढ़ाए बच्चे अच्छे कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन नीट और जेई में सेलेक्ट हो चुके हैं। मेरी कोशिश है कि मैं आपको अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कर सकूं और आगे बढ़ा सकूं। अपना एक Arvind Academy का नाम का चैनल है जहां मैं ट्वेल्थ की फिजिक्स पढ़ाता हूं चैनल पर, और उसमें मेरे 1 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं। बच्चों ने मुझे पढ़ाने के तरीका जो मेरा आसान भाषा का है वो काफी पसंद किया है। ये स्पेशली डिजाइंड चैनल है Arvind Academy NEET. यहाँ पर नीट फिजिक्स का कंटेंट आ रहा है स्पेशली डिजाइंड, तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं Arvind Academy NEET channel को, और यहां से पढ़ाई करेंगे तो आपको इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। सारा कोर्स या फुल सिलेबस में कवर कराने वाला हूं बहुत ही कम समय में और टॉप क्वालिटी कंटेंट। आप कोटा में भी पढ़ रहे होंगे तो उस, उसके जैसा मैच्ड या कई भाषा भाषा में तो उससे सरल करके आपको प्रोवाइड करूंगा। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं फटाफट बुक्स की, जिस बारे में ये वीडियो बना रहा था मैं। तो बुक्स के लिए मैं आपको ले चलता हूं स्क्रीन पर। तो आइए हम लोग चलते हैं स्क्रीन पर, फिर वहां बात करते हैं। तो बेटा आप देख पा रहे होंगे यहां पर मैंने थंबनेल लगा रखा है नीट Best Books पीसीबी, इसीलिए कि आपको Best Books की राय दे सकूं और फटाफट मैं आपको राय देने वाला हूं। अगर मैं बायो की बात करूं बेटा, तो बायो में आपका मक्का मदीना जो है सारे का सारा एनसीईआरटी है। आप बायो में जितना एनसीईआरटी पढ़ेंगे उतना ही कमाल करेंगे। और एक तो मैं नीट के टॉपर लड़की का इंटरव्यू देख रहा था, उसने बताया था कि बायो मैंने 20 बार पढ़ी है, जिसके 720 में 720 थे।
तो अगर आप मेरे हिसाब से क्या 20 बार पढ़ना चाहिए, अगर आपको जरूरत महसूस हो तो जरूर पढ़ें, वरना 10 बार तो जरूर रिवीजन कर लेना चाहिए आपको एनसीईआरटी किताब का बायो के केस में। पीवाईक्यूज को किसी भी सूरत में इग्नोर ना करें। कई बार बच्चे इसको इग्नोर करते हैं कि अरे मेरे कोचिंग सेंटर मैंने ज्वाइन कर रखा, बड़े अच्छे सवाल लगवाते हैं, पीवाईक्यू करने की क्या जरूरत है, तो मैं निकाल ही लूंगा। क्योंकि कभी आपको अक्सर आप देखेंगे जो नीट का पेपर होगा उसमें 50% तक वैसे ही क्वेश्चंस मिल जाते हैं जैसे आए हैं, तो पीवाईक्यू जरूर लगाइए बेटा। आगे मैं बात करता हूं एमटीजी फिंगरप्रिंट से एक किताब आती है, आपको मालूम ही होगा। इससे अगर आप एमसीक्यू की प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी एनसीईआरटी रिवाइज हो जाएगी बहुत ही बेहतरीन ढंग से। फिर कई बच्चों के मन में रहता है सर पर चैप्टर में कितने एमसीक्यू लगाऊं, तो बायो के केस में आप पर चैप्टर 2000 एमसीक्यू लगा सकते हैं। और जब आप इतनी चीजें बेटा कर लें यहां पर पूरी NCERT, PYQs, MTG fingerprints, पर चैप्टर 200 एमसीक्यूज एक्स्ट्रा पीवाईक्यूज के अलावा, फिर एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का रुख तब आप करें। और अगर ऐसा पैकेज आप करते हैं तो बायो में छा जाएंगे, 360 नंबर आपके हो ही जाएंगे। आगे बात कर लेते हैं फटाफट केमिस्ट्री के लिए। तो केमिस्ट्री में भी अगेन एनसीईआरटी इज द किंग. अधिकतर सवाल, लगभग सारे सवाल आपको एनसीईआरटी से आते मिलेंगे। नई वाली एनसीईआरटी नहीं, अभी पुरानी वाली की ही बातचीत जारी रहेगी। तो पुरानी वाली एनसीईआरटी घोल के पी जाइए, इतना पढ़िए कि दिमाग में कोई नींद से भी उठा दे तो आप बोलना शुरू कर दीजिए, ऐसी स्थिति हो जाए। और पीवाईक्यू जरूर लगाइएगा। पीवाईक्यू जो बच्चा इग्नोर करेगा, नीट का रिजल्ट भी उसको इग्नोर करेगा, तो प्लीज आप पीवाईक्यू जरूर करें। एमटीजी फिंगरप्रिंट जैसा मैंने आपसे कहा था कि ये आपको एक रिग्रेस प्रैक्टिस करा देती है एनसीईआरटी की, तो अच्छी बुक हो सकती है आपके लिए। पर चैप्टर आपको 150 से 200 एमसीक्यूज लगाने चाहिए, जिससे आपकी एक अच्छी और कंप्लीट प्रैक्टिस हो सके। ये करने के बाद आप एनसीईआरटी एग्जाम्पलर पर बेटा आ सकते हैं और वहां अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ा सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं फिजिक्स के केस में। फिजिक्स के केस में थोड़ी बात अलग है। यहां पर आप देखेंगे तो एनसीईआरटी इनफ नहीं पड़ती। कई ऐसे कॉन्सेप्ट चीजें आपसे पूछी जाती हैं जो एनसीईआरटी में ठीक से नहीं दी हैं, आप समझ नहीं पाते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी फिजिक्स में भाषा ऐसी है कि आप सोचे मैं खुद ही पढ़ के समझ लूंगा तो इट इट मे डिफिकल्टी लेवल काफी ज्यादा लग सकता है आपको, और चीजें पकड़ भी नहीं पाएंगे, समझ भी नहीं पाएंगे। तो क्या करें, दो बुक्स मुझे पसंद है, एक डीसी पांडे की किताब आती है फिजिक्स को लेकर, नीट फिजिक्स की, और यूनिवर्सल की एररलेस आती है। इन दोनों में से कोई भी किताब आप लेंगे, दोनों अच्छी किताब है। वैसे मैं प्रेफर करता हूं डीसी पांडे, लेकिन दोनों में से दोनों ही किताब बहुत अच्छी हैं, आप लेकर इससे पढ़ाई कर सकते हैं। आप किताब से लेकर पढ़ने में क्या है ना कि आपका समय काफी लग जाता है बेटा, क्योंकि किताब पढ़ेंगे, समझेंगे, करेंगे। अगर आप उसकी जगह वीडियो लेक्चर्स देखना चाहें तो आपका काम बहुत ही सरलता से समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैं आपके लिए वीडियो लेक्चर्स बना रहा हूं फिजिक्स के पूरे सिलेबस के, कम से कम समय लेते हुए और सारे कॉन्सेप्ट को कवर करते हुए। तो आप फिजिक्स का सब कुछ कवर कर सकते हैं बहुत कम शॉर्ट टाइम में। Arvind at the rate of Arvind academy NEET specially designed video है नीट के लिए, वो ट्वेल्थ के लिए भी नहीं है, कोई डेरिवेशन की बात नहीं की गई है, वो जेई के लिए भी नहीं कि जबरदस्ती आपका लेवल उस तरफ ले जाया जाए। उतना ही है, टाइट्रेटेड डोज है, उतनी ही है जितनी नीट को चाहिए टॉप करने के लिए। तो आप Arvind academy NEET चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, फिजिक्स का कंटेंट देखने के लिए बहुत बढ़िया कंटेंट आपको मिलेगा। फिर आप पीवाईक्यूज जरूर करिए, फिंगर टिप्स करिए, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर कर सकते हैं, पूरा आपका पक्का हो जाएगा 180 में 180 फिजिक्स में। यहां पर आपको थोड़े से ज्यादा क्वेश्चन लगाने चाहिए क्योंकि न्यूमेरिकल आते हैं, न्यूमेरिकल की थोड़ी प्रैक्टिस 250 क्वेश्चन पर एमसीक्यू आप पर चैप्टर लगा सकते हैं, जिससे आपको कंफर्ट लेवल आ जाए कि हाँ मैं इसको अप्लाई कर पा रहा हूं, मेरा एप्लीकेशन बढ़िया हो गया हो। और जब फार्मूला आप याद कर लेते हैं, फार्मूला याद करने के बाद एप्लीकेशन लगाते हैं, तो फार्मूले और दिमाग में चढ़ जाते हैं, जो फटाफट आपके लगने शुरू हो जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, नीट के पूरे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में कंसिस्टेंसी बना के रखिए, एनसीईआरटी को फॉलो कीजिए, लेकिन एनसीईआरटी पुरानी वाली फॉलो कीजिए। अपडेटेड सिलेबस 2 महीने पहले आएगा, तब पता लगेगा कि सिलेबस से क्या हटा है। फिजिक्स के केस में एनसीईआरटी काफी नहीं पढ़ती है, तो जिस भी टीचर को आप पसंद करते हैं, जिससे आपको समझ में आता है, वहां से पढ़ सकते हैं। आप अरविंद सर या मुझे भी कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि मेरी भाषा काफी आसान रहने वाली है, आसान रहती है, और कम समय में मैं आपका बहुत कुछ करा दूंगा। सभी कॉन्सेप्ट आपको मेरे वीडियो के अलावा कहीं भी कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। प्रैक्टिस के लिए कई सवाल आप लगा सकते हैं। तो मुझे लगता है कि इस वीडियो ने आपको एक होलिस्टिक व्यू दिया होगा Best Books के लिए। इनको फॉलो कीजिए और नीट में सिलेक्शन पक्का कीजिए। Thank you very much, good luck to you. तो बच्चों ये Arvind Academy NEET चैनल है, देखिए Arvind Academy NEET आपको दिख रहा है, at the rate Arvind academy NEET. यहाँ पर आपको बेटा मिल जाएगा फिजिक्स का पूरा कोर्स, और वो भी टॉप लेवल का। देखिए बेसिक मैथमेटिक्स, उसके बाद, अ, chapter 1 unit and measurement, chapter 2 vectors for NEET, और उसके बाद चैप्टर 3 है देखिए रेस्ट एंड मोशन का वन डी मोशन, उसके बाद टू डी मोशन। इसी तरह आगे आप बढ़ते रहेंगे तो टू डी मोशन के बाद फोर्स मिल जाएगा, Newton's law of motion, work, circular motion. इसी तरह आपको पूरा पूरा कंटेंट फिजिक्स का फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है। आप झट से Arvind Academy NEET चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर टॉप क्वालिटी कंटेंट।